हरि ओम तत्सत। संत कबीर के प्रमाणिक ग्रंथ बीजक से लिए हुए कुछ पद और उन पर ग्रुप Discussion. आइए सुनते हैं।
साधो भाई जीवत ही करो आशा, जीवत समझे जीवत बुझे, जीवत मुक्ति निवासा। जीवन कर्म की फांस न काटी, मैं मैं ये मुक्ति की आशा, तन मोहे मुक्ति की आशा, तन छूटे जीव मिलन कहत है, सो सब झूठी आशा।
मुए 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 मुक्ति की आशा।
अबहु मिला तो तबहु मिलेगा, नहीं तो जमपुर बासा। सत कहे सदगुरु की चिन्हे, राम नाम विश्वासा। कहे कबीर साधना हितकारी, हम साधना के दासा। अर्थ है, साधुओं को संबोधित करते हुए कबीर कहते हैं, सभी प्रकार की मुक्ति, आनंद, ईश्वर आदि की आशा जिंदा रहते हुए ही की जा सकती है। जो लोग सोचते हैं मृत्यु पश्चात जीवन का ईश्वर से मिलन होगा, वे झूठी आशा कर रहे हैं। इस जीवन में कोई यदि हमें ज्ञान, ईश्वर, आनंद, जिसकी जो मान्यता है, मिल गया तो समझो मृत्यु के बाद तो मिला हुआ ही है। सच को जानकर, सच्चे मार्गदर्शक गुरु को पहचान कर साधना से सब कुछ प्राप्त किया जा सकता है।
विनोद जी 162 पे जो वो पीछे जो इसके मीनिंग्स लिखे हैं ना, वो भी पढ़ दीजिए।
हाँ हाँ ठीक है, ठीक है, वन सिक्सटी टू याद है।
162।
हाँ जी, हाँ जी, बोल रहा हूँ। वन सिक्सटी टू, हाँ, वन सिक्सटी टू, ये तीसरा नंबर जो है। हाँ। साधु, साधु वह हर व्यक्ति है जिसने परिवार त्याग दिया है, लेकिन समाज में है। पांच तत्व, हमारा शरीर और ब्रह्मांड दोनों ही पांच तत्वों से बने हैं, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश।
हाँ जी, अब जरा ना आज उल्टा चलेंगे, पहले सबके Discussion पूछेंगे क्योंकि कौन कहाँ पर जो से बोल रहा है ये पता चलता है उससे। तो एसपी सिंह जी आप ही बोलिए पहले।
हाँ, मैं हाँ, कबीर साहब इसमें क्या समझा रहे हैं कि ज्यादातर हम क्या समझते हैं कि वो कोई अलग लोक है और ये हम अलग लोक में जी रहे हैं, तो वो अलग अलग लोक समझने शुरू कर देते हैं कि वो मौत के बाद हम वहां पहुंच जाएंगे और ये मौत के पहले हम यहाँ पे हैं। जबकि जीना तो इसी संसार में ही है। हम ज्यादातर ये सोचते हैं कि किसी और संसार में है, कोई अच्छा संसार है, यहाँ से वहां जाके हम, हमको मुक्ति मिलेगी और हमको शांति मिलेगी है। तो सब कुछ तो यहीं पे है, जो भी है यही है। यहीं पे महाभारत घटी थी, यहीं पे श्री कृष्ण आए थे। कोई उनकी कोई अलग कोई नहीं थी, कुछ किसी और जगह पे मिले हो किसी को और वहां बातचीत हुई हो। तो that's what I will say कि it is all same है। तो we have to understand कि संसार में रहकर ही हमको मुक्ति की ओर जाना है। So that is what is I feel the crux of this.
ठीक है। अ, अनु, अन, अनामिका जी आप बोलेंगे?
सरिता जी मैंने काफी टाइम बाद ज्वाइन किया है तो थोड़ा सा ना।
ठीक है, तो क्वेश्चन, हाँ ठीक है, तो आप सुन, सुनने की कैटेगरी में बैठी है फिर आप। <laughs> ठीक है, कौशल्या जी आप बोलिए।
हाँ सुनने की।
मैंने आज ही ज्वाइन किया, थोड़ा सुन लूं पहले। एक दो दिन, एक दो दिन सुन लूं फिर बोलूंगी।
चलिए ठीक है, तो बिम्मी, बिम्मी जी आप बोलिए।
हाँ जी। अ, इसमें वही है कि अ, वही जो सिंह साहब ने कहा कि हम हमेशा दो लोग अ, समझते हैं, और ऐसे भी किसी भी सिचुएशन में मतलब बी इन that moment वाला, अ, वो कल हो ना हो वाला कि कल क्या है उसमें, अ, आगे क्या होने वाला है उसकी चिंता किए बिना आप जिस परिस्थिति में हो उसको यदि आप अच्छी तरह से हैंडल कर दो, अ, तो वही वो ही, अ, तुम्हारा मतलब that moment is your जीवन, और उसी में आनंद, उसी में ईश्वर, उसी में, अ, ज्ञान, अ, कि जो भी तुम्हें, अ, जिसकी जो तुम आशा रखते हो वो उसी में, उस मोमेंट में ही है सब कुछ। अगले में कि जी मैं, अ, मतलब वही जैसे मृत्यु के बाद, अ, मुझे ये फलां फलां मिलेगा और वो मिलेगा, तो, अ, बोल घूम के वही कि लिव इन द मोमेंट वाला, और, अ, अ, आगे कुछ नहीं है, वो ही है, ये पल जाएगा दूसरा पल आएगा, और इसी तरह से ये साइकिल चलती रहती है। तो बस वही है, आई जस्ट फील कि उसमें वो कह रहे हैं कि लिव इन द मोमेंट वाला है, आगे का कुछ नहीं, कोई वो, अ, मृत्यु वही वो का, कार्य तुम्हारा खत्म हुआ, उस, उसकी मृत्यु हो गई, फिर तुम्हारा उसी दूसरे क्षण दूसरा जन्म, फिर दूसरा, तो मतलब जन्म मरण मरण कोई वो नहीं है कि सिर्फ शरीर का, तुम्हारे थॉट्स का भी जन्म मरण साथ ही चल रहा है।
हाँ,
तो उसमें से।
बहुत ही सुंदर, बहुत ही बढ़िया, परफेक्ट परफेक्ट है। हाँ जी विनोद जी बोलिए आप।
हाँ जी, <clears throat> मतलब वही जैसे गीता में लिखा हुआ है कि मन को शून्य करना है और जो है इसी जीवन में है, वही, अ, कबीर जी ने एक्सप्लेन किया हुआ है कि जीवन जीवित रहते ही जो भी अ, मतलब अ, हमको मुक्ति मिलनी है या आनंद मिलना है वो इसी जीवन में मिलना है। और अपने को मतलब हमको यही समझ के चलना है। और इसी जीवन में अगर मन में शून्य हो जाता है और आत्मा शुद्ध हो जाती है तो प्रभु से मिलन हो जाता है और प्रभु मिल जाते हैं। और गुरु इसके लिए मतलब गुरु का मार्गदर्शन, सच्चे गुरु का मार्गदर्शन बहुत जरूरी है, जो आपको सही साधना सिखाएगा और अ, मतलब कि आपका मोक्ष करवाएगा। तो सही समझना।
पर
ऐसा बोल सकते हैं कि आज आज भी वही कल है जिसका हम वेट कर रहे थे, या जो बीत गया आज वही कल है।
क्या क्या मतलब हुआ, जरा थोड़ा सा एक्सप्लेन करो इसको।
आज का जो ये आज हम जिस प्रेजेंट मोमेंट में हैं, वो <clears throat> जो कल बीत गया आज वही है, और जो कल हम वेट कर रहे हैं वो भी आज ही है। आज वाला ये दोनों कल ही है, मतलब जिस मोमेंट में हम वेट कर रहे हैं उसी मोमेंट में जीत रहे हैं, जी रहे हैं, इसलिए वेट मत करो।
हाँ इसमें हाँ हाँ, यही यही बोला ना इन्होंने, हाँ विम्मी ने भी यही बोला और विनोद जी ने भी बिल्कुल वैसे।
आज भी वही जो आएगा वो भी वही।
हाँ
हाँ, और इसमें जो वो वो जो लाइन भी है कि मृत्यु के बाद तो मिला हुआ ही है, समझो मृत्यु के बाद तो मिला हुआ है।
ये सब
यदि तुमने इस सिचुएशन को, प्रेजेंट को सही तरीके से हैंडल कर लिया तो अपने आप ही जब इसका एंड होगा, इस मोमेंट का एंड होगा, तो अगला मोमेंट तुम्हारे लिए वो आनंदमय ही होगा, क्योंकि आप कोई भी बर्डन से अ, अच्छा हुआ बुरा हुआ उसको वहीं पर किल करके तुम अगले मोमेंट में हो गए हो, तो तुम एक तरह से फिर से खाली होके तुम दूसरे मोमेंट में हो, तो अ,
हाँ।
बिल्कुल परफेक्ट।
वो अच्छा ही होगा नेचुरली।
हाँ, बिल्कुल इतना सुंदर, बढ़िया, बिल्कुल बस यही बात पे आपके आपने ही बोल दी, मतलब ये मैं भी यही बोलना चाह रही थी कि हर क्षण जो मन का है ना, मन पे जो भी हमारे संसार क्या है, जब तक हमें ये पता नहीं चलेगा ना कि ये हमें दंड के रूप में बॉडी मिली हुई है। अब इस बॉडी के जो पंच तत्व है, पहा- पंच महाभूतों में मिलने हैं, अब उससे पहले मन में जो भी हमारा फॉर्मेशन होती है भारी तत्वों की, तो मन की मृत्यु को ही जो है शांति कहा जाता है। मन की मृत्यु ये हो गई कि उसमें तीनों स्टेजेस बार बार आती हैं, कि उसमें जैसे कहते हैं ना, इसमें एक कबीर का एक दोहा एक और आता है कि ब्रह्मा मरिए विष्णु मरिए मरिए सब संसारा, तो इस प्रकार का ना ये इन्होंने कबीर जी ने लिखा। तो वो मृत्यु उसी तरीके की है कि हमारी बॉडी के साथ में जो हमने अटैचमेंट की किसी भी पदार्थ जगत में, तो उसमें ब्रह्मा की स्टेज, विष्णु की स्टेज और शिवत्व की स्टेज में जाकर उसकी मन की पूरी तरह से मृत्यु, तो पूर्ण मृत्यु में मनुष्य को शांति मिलती है। तो वो आपने बोल दिया कि मन का जो हर क्षण क्षण में जो जब तक हम पहले मोमेंट को पूरी तरह से मृत्यु में खत्म नहीं करेंगे तो दूसरा मोमेंट कभी भी आनंददायक नहीं हो सकता, क्योंकि हम उसके साथ में अटैच रहते हैं और यही मनुष्य की समस्या है। तो ये कबीर भी, कबीर भी बिल्कुल भगवान की, कृष्ण की तरह गीता पर ही कह रहे हैं। तो सारे शास्त्रों का निचोड़ हमारा, जैसे कहते हैं ना गीता में सारे शास्त्र समाये हुए हैं, तो वही बात है। तो इसमें कह रहे हैं कि गुरु, गुरु क्या है कि जब तक बाहर का मार्गदर्शन आपको चाहिए कि आपका मन बाहरी संसार की चीजों में जा रहा है, तब तक तो आपको बाहरी गुरु की जरूरत है। लेकिन आप स्वयं गुरु है ना, क्योंकि आपके मन पे जो सामग्री बैठी है वो सिर्फ आपको पता है कि आपकी अभी अटैचमेंट कितनी है पदार्थ जगत में। तो जब तक आप अपने मन को खुद ही नोट नहीं करेंगे कि कहाँ पर अटैचमेंट है और किस वजह से मैं दुख पा रही हूँ, तो तब तक आप उसका निवारण नहीं कर सकते। तो वो आंतरिक गुरु जब तक पैदा होकर अपने ही कर्मों को जो है नहीं नोट करके और वो नहीं करेगा ना इलाज उसका, और इलाज सिर्फ अपने स्वयं के पास होता है, बाहरी गुरु सिर्फ साधन बता सकता है, चलना हमें स्वयं ही पड़ता है। तो इस प्रकार से ये है कि वो साधना बाहरी गुरु का मार्गदर्शक जब तक बनता है जब तक हम उसकी पूरी तरह से गुरु की सुने, या तो हम बाहरी गुरु की सुन लें, नहीं तो जो अपने अंदर जो जागृति जब गुरु की होने लग जाती है तो स्वयं ही, और जब अपने स्वयं के केंद्र पर आप आने के लिए जो भी प्रयास करते हैं ना, तो स्वयं के पास आना कहते हैं उसको। और अब क्या है, जितना भी हम अटैचमेंट जितना संसारिक चीजों के साथ में करते हैं तो स्वयं से दूरी होती है वो हमारी, एक भी थॉट हमें अपने स्वयं से दूर कर देता है। तो वही विनोद जी का जो बोल रहे थे वो कि शून्य लेवल पर आने के लिए जो भी आप साधना करना चाहते हैं करते हैं, तो वही जो है परफेक्ट मार्ग है। अब वो सारे श्लोकों का मतलब एक ही है, लेकिन यह है कि तरह तरह से अपने जीवन के जैसे उनका जीवन जी, जी रहे थे, उन्होंने अपने जीवन में ही उन्हीं शब्दों में उसी प्रकार की वाणी जो उस समय प्रचलित थी उसमें अपने दोहों को जो है दोहों के माध्यम से सत्य को बताया। और वही है, जब तक सत्य की वाणी हमारे अंदर से स्वयं के अंदर से नहीं फूटेगी ना, तो तब तक हमारा वो नहीं हो सकता। कल्याण कहते हैं ना, आत्म कल्याण जो होता है वो मनुष्य का तभी होता है जब स्वयं की वाणी जब छूट लग जाए, मतलब कबीर के दोहे हमारे अपने दोहे हम बन जाएं और हमारे अपने दोहे निकलने लग जाएं। तो जब तक वो संगीत हमारे आत्मा से नहीं फूटेगा ना, तो तब तक हम कबीर की वाणी को समझने में भी और वो करने में भी थोड़ा सा परेशानी आती है। तो इनके अर्थों को समझना ही वो है कि चाहे बेशक एक ही अर्थ को समझने में चाहे हमें दस दिन क्यों ना लग जाए, लेकिन हमें वो समझ के ही छोड़ना है। जैसे कहते हैं ना, उसने युधिष्ठिर ने वो सत्य का जब पाठ पढ़ा तो उसने दूसरा पाठ पढ़ना ही नहीं चाहा। तो उसने कहा कि जब सत्य का जब पहले मैं ये अपने अंदर में धारण कर लूंगा तो तब मैं दूसरा जो है सेंटेंस पढ़ूंगा, अदरवाइज जो है बेकार है सब कुछ, जो ज्ञान है वो उसका फायदा नहीं जब तक आप एक भी सेंटेंस को अपने जीवन में नहीं उतारते। ये मेरा कहने का वो था। अब बाकी किसी को भी कुछ कहना है तो बोलो, नहीं तो फिर खत्म करेंगे सेशन को। हाँ जी विनोद जी। और हाँ जी
हाँ सर, एक क्लैरिटी इसमें, ये जो साधु का मीनिंग दिया है, साधु वह हर व्यक्ति है जिसने परिवार त्याग दिया है लेकिन समाज में है, इसका क्या वो कहना चाह रहे हैं कि परिवार त्याग दिया समाज में है?
समाज में ये है ना कि शरीर तो है उसका, लेकिन उसको वो आत्मा, अपनी आत्मा का पता है ना, शून्य तत्व का पता है, उसको बॉडी से परे की स्थिति पता है ना, मेरे को परमात्मा में मर्ज होना है।
हम्म,
परमात्मा क्या है, मैं स्वयं ही तो हूं ना, स्वयं शून्य अवस्था परमात्मा की अवस्था होती है।
हम्म,
तो वो बॉडी में रहते हुए शून्य अवस्था में तो हर बार आना ही पड़ेगा, तो उसके लिए आप कहीं चले जाएं या घर में रहें, तो घर में ही तो साधना पॉसिबल है।
हम्म।
बाहर जाकर जो लोग कहते हैं ना कि हमने शांतचित हो गए, अंदर गृह गृहस्थी में रहते हुए, क्योंकि ये जो आपका कर्म का जो आप वो लेकर आए हैं ना बैगेज, वो जब तक आप कर्म से पूरी तरह से, अ, कहते हैं निर्वाण लेकर नहीं जाओगे ना, तो आपकी मुक्ति नहीं है, इवन चाहे आप बाहर भी चले जाएं, क्योंकि क-, कर्म की जर्नी आपको वहां पर बाहर में भी पकड़ लेगी, क्योंकि बाहर में भी कर्म के भी रह नहीं सकता ना, शरीर है। तो आप शरीर भाव में रह रहे हैं, घर में रह रहे हैं, लेकिन शरीर भाव से परे हो गए, आत्मा की स्थिति हो गई। आत्मा की स्थिति उस अवस्था को कहा जाता है कि आपके घर में जितने भी लोग हैं आप उसमें पूर्ण भाव से जो है कर्म करते हैं। पूर्ण, पूर्णता उसको कहा जाता है कि जिसमें, अ, कोई भी एक्सपेक्टेशन नहीं है, इवन अपने हस्बैंड से, वाइफ से, बच्चों से, या जो भी कोई संगी, संगी साथी जो भी आते हैं, तो उनसे आप विदाउट एनी एक्सपेक्टेशन जो अपने आनंद से जो आप कर्म करते हैं वही करते हैं, बस ये मतलब है घर में रहते हुए। और, अ, ब-, साधना जो है होती ही घर में ही है, अदरवाइज तो जो बाहर जो भाग जाते हैं वो भगोड़े के अलावा कुछ नहीं होते। एक बार साधो अपने आप को, बाहर जाकर अपने मन को पूरी तरह से शांत, अ, शांति का उस परम अमृत का टेस्ट करो, लेकिन वापस एक बार फिर घर में आके अपने आप को टेस्ट करो कि आप वहां पर भी विचलित अभी हो रहे हो या नहीं हो रहे। ये मतलब है इसका। जब तक
मैं इसमें कह सकती हूँ कि परिवार का मतलब यहाँ पर जैसे मोह हो गया और समाज का मतलब शरीर हो गया। वो लिख सकते कि मैं शरीर में तो हूँ, शरीर में तो हूँ, पर मैंने हर तरीका के वो जो इंद्रियों का जो विषय है उसको त्याग दिया बिल्कुल।
अम, यही है सबसे पहला
शरीर में तो मुझे रहना ही है क्योंकि मैं मतलब पैदा हुआ हूँ, मुझे शरीर रूपी समाज, यदि क्या उसमें से कह सकते हैं?
इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट बॉडी के
हाँ वही इंस्ट्रूमेंट का हो, हाँ। तो समाज को शरीर हो गया और अ, परिवार हो गया आपके इंद्रियों के विषय या मोह।
जैसे, जैसे मेरे को, अ, ये करना है, सपोज कीजिए कि जैसे मेरी बॉडी है, अब इस बॉडी में कोई तकलीफ हुई, अब बोलते हैं लोग कि जैसे, अ, बॉडी हमारा सबसे पहला वो है, उसको करना धर्म है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट है उसको, क्योंकि वो हमें परेशानी करेगी, नहीं तो परेशानी करेगी इस प्रकार से जैसे अब हमारे हाथ में कोई फ्रैक्चर हो जाता है तो हम उठा नहीं पाएंगे कोई चीज को, लेकिन फिर भी आप खाना तो खाएंगे ना, और सपोज कीजिए कि आपके पास नहीं है तो, और टूटे हाथ से आपको काम चलाना है अपना, तो कैसे करोगे आप?
हम्म,
तो ये चीज जब आपको मनुष्य, अ, मनुष्य रूप में आकर और बॉडी मनुष्य के लिए है तो आप अपना इंतजाम करेंगे ना, किसी को कॉल करके बुलाएंगे, कुछ करेंगे। तो आपने पहले साधन अपना क्या किया कि उल्टे हाथ से, सीधे हाथ में फ्रैक्चर है तो उल्टे हाथ को यूज कर लिया, तो आपने ऐसे इंस्ट्रूमेंट की तरह से यूज किया ना उसको, इंस्ट्रूमेंट।
हम्म, हम्म,
तो ये हमेशा भाव हमें पता होगा ना, तो हमें कभी भी शरीर में भी आए हुए दुखों को दुख नहीं लगेंगे, क्योंकि हमें ये भाव रहेगा कि ये घर, ये सिर्फ इंस्ट्रूमेंट मात्र है, तो इंस्ट्रूमेंट में यदि कुछ हुआ तो मुझे नहीं हुआ, तो शरीर भाव से सबसे पहले तो अपने आप ही स्वयं मुक्त होना है।
हम्म।
फिर अब जब इस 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 इंस्ट्रूमेंट से मैंने किसी और के लिए कर दिया कुछ काम, तो उसमें मेरे को मैं भाव नहीं क्रिएट होता कि इस बॉडी से इंस्ट्रूमेंट से किया ना, इंस्ट्रूमेंट मेरे पास था, इसी इंस्ट्रूमेंट ने दूसरे के लिए भी कुछ कर दिया। तो दूसरा, दूसरा भी क्या है, वो भी बॉडी रख के बैठा है। अब दूसरे वाला कौन से मन के लेवल पर चलना है, तो वो उसकी अपनी जर्नी है कि वो अपने पास से जी रहा है या दूर से जी रहा है। यदि वो कहे, वो आपको क्रेडिट दे कि विमी ने मेरे लिए बहुत सारे काम कर दिए, तो वो क्रेडिट दे के आपको वो, लेकिन आप, आप ना बैठिए उस पे, आप ये समझिए कि ये बॉडी इंस्ट्रूमेंट मात्र था तो इसने किया है, मैंने कुछ नहीं किया। तो आप जब कुछ नहीं करने वाले भाव में आते हैं ना, तब आप धीरे धीरे शून्यता में स्थिर होते चले जाएँगे। तो ये करनी पड़ती है साधना। वो साधो साधो बार बार यही बोला। एक तो साधो का मतलब होता है साधो चीज को, मतलब कोई भी जो आप एक्शन कर रहे हो तो वो इंस्ट्रूमेंट से कर रहे हो, तो ये साधो, इस बात को साधो। और साधु वो कि जो साधना में लगा हुआ है। तो ये शब्द जो है पूरे उसमें कबीर के सभी श्लोकों में मिलेगा। साधो सहज समाधि भगी।
साधु सिद्धि भी हो गया, सिद्धि, सिद्धि, साधु को सिद्धि भी, सिद्धि हो गया क्या?
हाँ नहीं, सिद्धि तब होगी, तब हासिल होगी।
ये मतलब हाँ।
सिद्धि उस अवस्था को कहा जाता है कि जहाँ पर आप भूले ही नहीं, भूले ही नहीं अपनी स्थिति को भूले ही नहीं।
हम्म।
और साधना ये हो गया कि ऑटोमेटिकली अब आपको अवेयरनेस में रहना नहीं पड़ता, ऑटोमेटिक आपके उससे वैसा ही होता है काम। मेरे को ये सहना नहीं पड़ता, मेरे को पता चल जाएगा मिम्मी को प्यास लगे, मेरा ऑटोमेटिक शरीर जाके अपने आप पानी ले आएगा।
हम्म।
उसमें मेरे को ये नहीं करना पड़ेगा कि मैं, मेरे को करना है। अब क्या होता है, इसमें वृत्तियाँ रोल करती हैं, वृत्तियाँ इस प्रकार से रोल करती हैं कि जैसे मेरी आलस की वृत्ति है, तो मैं क्या करूँगी, मेरी आलस की वृत्ति यदि मुझे मेरे ऊपर हावी है तो मैं नहीं लाऊँगी किसी के लिए कुछ भी, नहीं लेके आऊँगी। मैं सोचूँगी बिना पानी पिए चली जाए मिम्मी, तो ऐसे करके सोचूँगी।
हम्म।
तो वो जो चीज है आलस, तो आलस को हटाया, तो वृत्तियों को साफ करना पड़ता है।
हम्म।
फिर उसमें वृत्ति हमें पता चल जाता है कि ये जो है ये हमारी वृत्ति रोल कर रही है, तो ये जागृति, तो जब तक जागृति साधनी पड़ रही है तब तक आप उसमें स्थित नहीं हुए, सिद्धि में स्थित नहीं हुए।
हम्म।
सिद्धि उस अवस्था को कहा जाता है कि जहाँ पर आपको जागृति करनी नहीं पड़ती, सहज ही में ही आपके अंदर से होने निकलने लग गए कर्म,
हम्म।
हम्म,
अभ्यास हो गया ना, जैसे अभ्यास हो गया, ये
हम्म।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
मतलब है।
बहुत, हम्म।
बिल्कुल सही बोला आपने, बहुत बहुत अच्छा बोला। एक्चुअल में सा, साधना ऐ- ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम उसको अलग से टाइम दे रहे हैं एक साधना करने के लिए। वो हमारे व्यवहार में भी आ जाता है, मतलब अपने आप ही वो चौबीस घंटे ही चलता है। मतलब इस तरह का, मतलब शरीर को, शरीर के भाव से निकलना जरूर है, लेकिन साधन तो शरीर ही है। गंतव्य जो है वो शरीर नहीं है, लेकिन साधन तो है ही शरीर ही। तो साधना अलग से करने की जरूरत नहीं है, जो हमको मिला हुआ है उसी का इस्तेमाल करना है और मुक्ति की ओर जाना है। That is what.
Perfect.
हाँ बिल्कुल।
हाँ जी विनोद जी, आप बोलेंगे कुछ?
जी नहीं, बराबर सब समझ में आ गया, बढ़िया कर रहे हैं, सही सही बोल रहे हैं।
चलिए ठीक, खत्म करते हैं सेशन को, चलिए एंड करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ जी,
जय श्री कृष्णा।
जय श्री कृष्ण।
जय श्री।
जय श्री कृष्ण, हरिओम।